एक ही जिन्दगी मिली है जराड धम से बर्बाद करो इसे आने तो बारिस आते ही रुमांटिक मौसम सिर्फ फिल्मों में दिखा जाता है हमारे गाउं में बारिस आते ही खीरे मुकाड़े आते हैं और हमारा जीना हराम कर देते हैं मैंने पूछा तडपना क्या होता है परिवारवालों ने मुबाइल सिन लिया और बोला अब महसूस करो घर वाले सोचते हैं मैं तीन चार बज़े तक फोन चलाने के वज़े से जगती हूँ अब उन्हें कौन बताए घर में चोड़ी ना हो जाए इसलिए मैं जगती हूँ कि अच्वारा मैसेज देखकर ने किया राधत एक दिल मुझे घर से निकलवा देगी योड़े तुम्हारा मैसेज देखकर जैसे चुप-चाप की बैठ जाते हो, हैं, ना पुछ बोलते हो, ना पूछते हो, मुँपे एगनम चुपी साथ की रखते हो, क्या है यह सब? भगवान ने आदमियों को और ओरतों को, दो अलग-अलग तरीके से बनाया हुआ है, जैसे तुम लोगों के मूड्स षणी होते हैं, वैसे हम मैंन्स educator के होते हैं, मूड्स साईलेंट। मूड्स साइलेंट। यह क्या होताँ ? अरे शांत ही चाहिए होती है यार हम लोगों को अरे यार मुझे ली समझ बारा है तुम बोल क्या रहे हो जैसे computer को हम री-स्टार्ट करते हैं तो उसके बाद वो ठीक चलने लगता है वैसे ही यह हमारा एक तरह से री-स्टार्ट प्रोसेस ही होता है अच्छा बस हमेना कुछ कुछ देर शांत बैठे रहने देना चाहिए कुछ देर बाद हम खुद ही बोलने लगे हैं वैसे री-स्टार्ट वन में टाइम कितना चाहिए होता है तुमें डिपेंड करता है मतलब या तो फ्रिज में बीर रखी हो या बीवी के शकल अच्छी हो दोनों में से अच्छा लेकिन तुमें इतना टाइम से लग जाता है फिर तो तुम मुझे बीर पीने कहा देती हो या मुझे तो टाइम लगे गाई अच्छा रहे हो तुम शकल अच्छी नहीं है मेरी अच्छी है इसकी मारा तणा गुमन चले आज के बाद कोई दोस्त बुलाने आएगा उना तो आज के बाद कोई दोस्त बुलाने आएगा उना तो आपकी तबाद में पहले उनकी कांगे तोड़ी है